हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा चैनल ब्लू इंडिया। अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हाँ, वीडियो को लाइक करना ना भूलें। मैं आपके साथ Mansi Arora blue India channel में आपका स्वागत करती हूँ। तो आज की हमारी स्टोरी है किसान आंदोलन पर। किसान आंदोलन के बीच 500 अकाउंट्स सस्पेंड, आपत्तिजनक कंटेंट की विजिबिलिटी घटाई। किसान आंदोलन के बीच सोशल मीडिया को लेकर सरकार की सख्ती के चलते Twitter ने 500 अकाउंट्स हमेशा के लिए सस्पेंड कर दिए हैं। सरकार ने Twitter को कई विवादित अकाउंट्स और हैशटैग हटाने का नोटिस दिया था। इसके जवाब में Twitter ने एक्शन लिया और सोशल मीडिया कंपनी ने बुधवार को ये जानकारी दी, जिसमें उन्होंने बताया कि जिन अकाउंट्स को सस्पेंड किया गया है वे कंपनी की पॉलिसी का वायलेशन कर रहे थे। सरकार ने IT act की धारा उनासठ ए के तहत Twitter को नोटिस दिया था। इस धारा में सात साल की जेल का प्रोविजन है। नोटिस में कहा गया था कि Twitter एक्शन नहीं लेगा तो उस पर कानूनी कार्यवाही की जाएगी। इसी बात को मद्देनजर Twitter ने आपत्तिजनक कंटेंट की विजिबिलिटी भी घटाई। Twitter के मुताबिक पिछले हफ्ते में कई हिंसा की घटनाओं को देखते हुए आपत्तिजनक कंटेंट वाले हैशटैग की विजिबिलिटी भी कम कर दी गई है। साथ ही कहा भी गया कि दिल्ली में रिपब्लिक डे को हुई हिंसा के बाद भारत में अपने नियमों को लागू करवाने के लिए जो कदम उठाए जा रहे हैं उनके बारे में रेगुलर अपडेट दे रहे हैं। पत्रकार, पॉलिटिशियंस के अकाउंट्स पर कोई एक्शन नहीं। Twitter ने आगे ये भी बताया कि कुछ अकाउंट्स ऐसे भी हैं जिन्हें भारत में ब्लॉक किया गया है, लेकिन वो दूसरे देशों में अभी भी एक्सेसिबल हैं। साथ ही उन्होंने कहा, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन को प्रोजेक्ट करते हुए न्यूज चैनल, पत्रकार, एक्टिविस्ट और पॉलिटिशियन से जुड़े कई अकाउंट्स पर एक्शन नहीं लिया गया है। उन्हें ऐसा लगता है कि सरकार ने जो निर्देश दिए हैं वे भारतीय कानून के मुताबिक हैं। इसी बात पर भाजपा नेता का एक तंज भी आया। Twitter खुद को कानून से ऊपर समझता है। उन्होंने कहा कि Twitter ने कुछ अकाउंट्स पर एक्शन नहीं लेने की जो वजह बताई है उस पर भाजपा सांसद तेजस्वी सूर्या ने निशाना साधा है। सूर्या ने सोशल मीडिया पर लिखा, ऐसा लगता है कि Twitter खुद को भारतीय कानून से ऊपर समझता है। वह खुद ही तय कर रहा है कि क्या कानून मानना है और क्या नहीं।
आगे सरकार ने भड़काऊ कंटेंट वाले अकाउंट्स हटाने को कहा था। न्यूज़ एजेंसी के सूत्रों के मुताबिक सरकार ने दो दिन पहले Twitter से 1178 पाकिस्तानी खालिस्तानी अकाउंट्स हटाने को कहा था। सरकार का कहना था कि इन अकाउंट्स के ज़रिए किसान आंदोलन से जुड़ी गलत जानकारियाँ और भड़काऊ कंटेंट फैलाया जा रहा है। Twitter ने बताया कि पिछले 10 दिनों में मिनिस्ट्री ऑफ़ इलेक्ट्रॉनिक्स एवं IT की तरफ़ से कई आदेश मिले थे, जिनमें विवादित अकाउंट्स ब्लॉक करने के लिए कहा गया था। इसके बाद Twitter का कहना था कि ओपन इंटरनेट और फ्री एक्सप्रेशन को मज़बूत देने वाली वैल्यूज़ के लिए दुनिया भर में खतरा बढ़ रहा है। ऐसी लेटेस्ट इंफॉर्मेशन को जानने के लिए अभी हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। ब्लू इंडिया हमारे चैनल को।